नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका gyansection YouTube चैनल में। आज का हमारा टॉपिक है कैसे जानें ऑपरेटिंग सिस्टम असली है या नकली है। आज हम जानेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम असली है या नकली है सिर्फ एक कमांड से। जैसा कि आप सबको पता है, आपके लैपटॉप और डेस्कटॉप में एक ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल की जाती है। तो हम विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आज जानेंगे कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो आपके लैपटॉप और डेस्कटॉप पे इंस्टॉल है वो लाइसेंस वाली है या pirated वाली है, या सिर्फ कहीं से भी इंस्टॉल करके आ, कोई टूल का यूज़ करके आपको आ, आपने उस लैपटॉप या डेस्कटॉप पे एक्टिवेट किया है। तो ज़्यादा टाइम को वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक। Let's start. जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, हम डेस्कटॉप पे आ चुके हैं। अभी एक आपको बात बताना चाहूँगा। जैसे आप अपना ये जो this P C है या this P C में आप अगर यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं और प्रॉपर्टीज़ में जाते हैं, प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद में आपके सामने प्रॉपर्टीज़ का आपको पूरा विजार्ड यहाँ से शो हो जाएगा। आपके पूरे कंप्यूटर की पूरा इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, जिससे कि आपको यहाँ पे पता चल जाता है कि आपके ऑपरेटिंग सिस्टम एक्टिवेशन है या नहीं है। तो जैसे अभी आपके सामने मेरा जो एक्टिवेशन स्टेटस है वो ओपन हो चुका है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा विंडोज़ जो है वो एक्टिवेटेड है। तो लेकिन ये है ना, तो ये किसी टूल के मदद से भी आप इसको एक्टिवेट कर सकते हैं, लेकिन आपके ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो ओरिजिनल है या लाइसेंस कॉपी है, ये हम kaise pata kare? तो इसको पता करने के लिए हमें एक विंडोज़ कमांड प्रॉम्प्ट में एक कमांड लिखनी है। जो कमांड है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले ये जान ले कि आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये देखिए Windows ten home single language का ऑपरेटिंग सिस्टम है, और यहाँ पे विंडोज़ एक्टिवेशन जो है एज एक्टिवेटेड है और आपकी प्रोडक्ट की नीचे दिखाई देती है। तो ये कंफर्म कर ले कि आपका जो एक्टिवेशन वो एक्टिवेटेड है और आपका Windows ten home single language operating system है। तो अभी हम पता करते हैं कि हमारी ये जो Windows ten home single language है वो एक्टिवेटेड है या, जैसे एक्टिवेटेड तो है लेकिन वो ओरिजिनल है या किसी टूल की मदद से एक्टिवेटेड की है। तो इसे जानने के लिए हम इसे क्लोज कर देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम इसको रिफ्रेश कर देते हैं। सबसे पहले आपको विंडोज़ are button press करनी है और यहाँ पे सी एम डी लिखना है और एंटर प्रेस करना है। सी एम डी लिखने के बाद में आपके सामने कमांड प्रॉम्प्ट ओपन होगा और यहाँ पे आपको एक कमांड लिखनी है। मैं कमांड बता देता हूँ, और कमांड ये है S L M G R dot V B S space forward slash D L I. आप ध्यान में रखिए, S L M G R dot V B S space forward slash D L I. देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ S L M G R dot V B S space forward D L I R enter. आप जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे कुछ समय लगेगा, दो से तीन सेकंड, आपके सामने एक मैसेज ओपन होगा। इस मैसेज में आपका पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम का डिटेल्स दिया रहेगा। जैसे विंडोज स्क्रिप्ट होस्ट करके एक मैसेज आया है, देखिए, और यहाँ पे लिखा है Windows R core single language edition, description है Windows R operating system O E M underscore D M channel, और पार्शियल प्रोडक्ट की हमें यहाँ पे दी है C W F seventy two, और लाइसेंस स्टेटस देखिए लाइसेंस है। इसका मतलब आपके ऑपरेटिंग सिस्टम जो है, जैसे आपने लैपटॉप परचेस किया है तो उसी समय आपके लैपटॉप में ये इंस्टॉल होके आई है, क्योंकि इसका ऑपरेटिंग सिस्टम का जो है O E M digital licence digital तरीके से ये ऑटोमेटिकली वेरीफाइड हो जाती है। तो ये लाइसेंस है हमारा। इसका मतलब ये है कि आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो लाइसेंस है, यानी आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम असली है। अगर ये नकली रहती तो यहाँ पे लाइसेंस करके स्टेटस नहीं आता। तो अगर आपको जानना है कि नकली रहती तो कैसा स्टेटस आता, तो ये जानने के लिए मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा, किस प्रकार के स्टेटस आता है, तो मैं आपको वो भी शो करूँ शो करवाऊंगा। तो आप अगर वीडियो पे नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों के साथ में इसको शेयर करें। Thank you, thank you so much.